आपका स्वागत है StudyClick पर और शुरू करते हैं आज का लेक्चर। Artificial Gravity ये क्या है? यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो के साइंटिस्ट जो Artificial Gravity का कॉन्सेप्ट है उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने का रिसर्च कर रहे हैं। तो ये Artificial Gravity का मतलब क्या है? आप तो अर्थ की ग्रेविटी के बारे में जानते ही हैं कि जब एप्पल पेड़ से गिरा था तो न्यूटन ने प्रिडिक्ट किया था कि अर्थ के अंदर कोई फोर्स है, अर्थ में कोई फोर्स है जिसकी वजह से एप्पल जमीन पे गिरा और ये ग्रेविटेशनल फोर्स था और इसको ग्रेविटी कहते हैं। तो ये Artificial Gravity क्या है? Artificial Gravity का मतलब है कि जो स्पेस क्राफ्ट हैं वो जनरेट करें अपनी own gravity by spinning around in the space. तो ये जो रिसर्चर हैं ये ऐसे सिस्टम को बनाना चाहते हैं जो कि एक रूम में फिट हो सके, जैसे स्पेस स्टेशंस हैं या मून पर इन फ्यूचर अगर कोई बेसिस बने तो वहाँ पे ऐसे ये सिस्टम बनाना चाहते हैं कि जो कि एक रूम में फिट हो सके और वो अपना खुद का ग्रेविटी जनरेट कर सके। तो इसके लिए ये लोग एक रिवॉल्विंग सिस्टम बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इस सिस्टम में बेसिक क्या है थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। इसमें ये एक शॉर्ट रेडियस सेंट्रीफ्यूज यूज कर रहे हैं जो कि उस रूम के चारों तरफ रोटेट करता रहेगा, जिसकी वजह से ये काफ़ी स्पीड गेन करेगा और जो एंगुलर वेलोसिटी जनरेट होगी इस सेंट्रीफ्यूज की वजह से, वो जो एस्ट्रोनॉट्स होंगे उनको उस रूम के बेस पर खड़े रहने के लिए पुश करेंगे और ये जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको लगेगा कि वो अपने वेट की वजह से खड़े हैं। तो ये इनका बेसिक आइडिया है इस Artificial Gravity को बनाने का। ये Artificial Gravity क्यों जरूरी है? ये जो Artificial Gravity है, अगर ऐसा सिस्टम ये लोग बना सकते हैं तो ये जो एस्ट्रोनॉट्स जाते हैं स्पेस में या स्पेस स्टेशन पर, उनके हेल्थ के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होगा। एस्ट्रोनॉट्स क्या करेंगे, कुछ समय के लिए ही सही ऐसे रूम में वो इंटर करेंगे और उनका जो डेली डोज होगा ग्रेविटी का वो उनको वो ले लेंगे, तो जिससे उनका हेल्थ अच्छा बना रहेगा और वो लंबे समय तक स्पेस में रिसर्च कर सकते हैं। और अगर ये डेली डोजेज इनको मिलता रहेगा ग्रेविटी का, तो ये लंबे दूरी तक स्पेस में जा सकते हैं और रिसर्च कर सकते हैं। ये जो Artificial Gravity का कॉन्सेप्ट है, आपने इनको अभी तक केवल मूवी में देखा है, ये रियलिटी नहीं है, लेकिन रिसर्चर इस पर काम कर रहे हैं।
एक प्रॉब्लम है या कहिए कंसर्न है इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बेस्ड सिस्टम का। अगर ये सेंट्रीफ्यूज बेस्ड आर्टिफिशियल बनती है तो चांसेस है कि ये इनर ईयर में, एस्ट्रोनॉट्स के इनर ईयर में डिस्टर्बेंस काज करे, जिसकी वजह से नॉजिया एंड डिसओरिएंटेशन हो सकता है और ये जो एडवर्स इफेक्ट है ये मे बी इनटॉलरेबल हो। तो रिसर्चर को इस पॉइंट पे भी ध्यान देना पड़ रहा है।
लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें StudyClick को। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।